जय नमोस्तु। तत्तुम च नंदे आनंदे मऊ चेयन नंद सहा। परम तत् पद विंद पौ नमियो सिद्ध स्वभाव। गुरु वेश गुपति रुई, गुपति ज्ञान सहकार। तारण तरण समर्थ मुनि, गुरु संसार निवार। धम्म जो तौ जिनवर हम अर्थति अर्थ है जो। भय विनाश भव जो मुनौ ममल ज्ञान पर लोय। देव को, गुरु को, धर्म को, साक्षी को बारंबार नमस्कार हो। ओंकार वेदांति शुद्धात्मतत्त्वं प्रेमामि नित्यं तत्त्वार्थसार्धम्। ज्ञानमयं सम्यक् दर्शने त्वं सम्यक् चरणं चैतन्यरूपम्। बोलिए, सह समय शुद्धात्म देव की जय हो जय हो जय हो। आचार्य सदगुरुवर जिन तारण तरण जी महाराज की जय हो जय हो जय हो। जिनेन्द्र परमात्मा की अमृतमय शुद्ध जिन देशना की जय हो जय हो जय हो। जिनेन्द्र परमात्मा का अमृतमय शुद्ध उपदेश। भाई क्या है शुद्ध उपदेश? क्या कह रहा है जिनेन्द्र परमात्मा? भैया जिनेन्द्र परमात्मा तो बहुत सरल सी बात कह रहे हैं। वो कह रहे हैं, जे धर्म लीना गुण चैतन्य जिसे धर्म प्राप्त करना है वह चैतन्यता को जाने, और जिसे धर्म प्राप्त करना ही नहीं है वो जहाँ है जैसा वैसा रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है। जिसे धर्म को प्राप्त करना है, धर्म धर्म बहुत विराट, बहुत विशाल सत्ता को कहते हैं। स्वधर्म, स्वजाति, स्वकुल। तो गुरुदेव यहाँ कह रहे हैं, भैया, जय धर्म लीना, गुण चैतन्यत्व। जिसे धर्म को प्राप्त करना है, धर्म को, वह गुण चैतन्यत्व, वे अपने चैतन्य में गुण को देखे बस। जिसे धर्म प्राप्त करना है, वो अपने चैतन्य में गुण को देखे। और यदि जिसे धर्म से कुछ लेना देना नहीं है, जिसका धर्म से कोई संबंध नहीं है, जिसको धर्म से कोई अभिप्राय नहीं है, उसके लिए कोई बात ही नहीं है। वे तो जहाँ है, जैसा है, वैसा मस्त है। जहाँ है, जिस रूप में है, जिस संयोग में है, वैसा मस्त है। उसे तो कोई विचार ही नहीं है, उसके लिए तो कोई देश नहीं नहीं, उसके लिए तो कोई उपदेश ही नहीं है। उपदेश उन भव्य आत्माओं के लिए है, उपदेश उन साधकों के लिए है, उपदेश की परंपरा उन भविक आत्माओं के कल्याण के लिए है जो भैया अपने मोक्ष मार्ग को, ज्ञान मार्ग को प्रशस्त करना चाहते हैं। बस सिर्फ़ उनके लिए है जो मोक्ष मार्ग को, ज्ञान मार्ग को जो साधक प्रशस्त करना चाहते हैं, उपदेश मात्र उनके लिए है। भैया जो मोक्ष मार्ग को प्रशस्ति नहीं करना चाहते, ज्ञान मार्ग में आगे साधना करना ही नहीं चाहते, जिन्हें मोक्ष मार्ग से कुछ लेना देना नहीं है, वो उपदेश सुन के क्या करेंगे? अपना टाइम पास करने के लिए तो संसार में बहुत सारी वस्तुएँ हैं, पुण्य बटोरने के लिए संसार में बहुत सारी क्रियाएँ हैं, वहाँ कर रहे हैं, वहाँ मिल जाएगा पुण्य तो। लेकिन भैया जिन्हें मोक्ष का मार्ग प्राप्त करना है, अपने निराकार चैतन्य में ध्रुव स्वभाव की स्वानुभूति को जिन्हें अपनी प्रतीति में अपने सामने प्रत्यक्ष करना है, जिन्हें अपने ज्ञान विज्ञानमय निरावरण जो चेतन स्वभाव है, जिन्हें ऐसे निरावरण चैतन्य स्वभाव को अपनी दृष्टि में अपने अंतर आत्मा में अनुभव से जानना है, अपने अंतर चैतन्य में निराकार प्रभुता को जिन्हें अपनी स्वानुभूति में पहचानना है, स्वानुभूति में सान स्वानुभूति चकास्ते, जिन्हें ऐसे स्वधर्म को ग्रहण करना है, उनके लिए जिन्हें भगवान की वाणी है। उनके लिए आचार्य तारण-तरण देव कह रहा है जो धर्म से प्रियता रखते हैं, कर्म से नहीं भैया, कर्म से नहीं, कर्म से नहीं, कर्म से नहीं, हाँ, जो धर्म से प्रियता रखते हैं, जिन्हें धर्म से प्रीति है, जिन्हें पुत्र से नहीं है, परिवार से नहीं है, अपने शरीर से नहीं है, अरे शरीर तो छोड़ो, शरीर में चलने वाले मन के विकारी भावों से जिन्हें प्रीति नहीं है, जिन्हें अज्ञान भाव से प्रीति नहीं है। भैया, ऐसे जो जीव जिन्हें अज्ञान भाव से प्रीति नहीं है, अज्ञान भाव से गहरा लगाव नहीं है, अज्ञान भाव में गहरा जुड़ान नहीं है, जो थोड़े जागे हैं, जो थोड़े सचेत हुए हैं, जो अपने ध्रुव स्वभाव के श्रद्धान को प्राप्त कर पाए हैं, उनके लिए है उपदेश। क्या है भैया उपदेश? उनके लिए उपदेश है, जय धर्म लीना गुण चैतन्यत्वम। जो भव्य जीव अपने अंतर में विद्यमान अपने द्रव्य स्वभाव को अर्थात धर्म को जानना चाहते हैं, अर्थात मेरी आत्मा का जो स्वधर्म है, मेरा जो स्वधर्म है, जो जीव आत्मा अपने गुण धर्म से अपने जीवत्व की पहचान करना चाहते हैं, अपने गुण धर्म अनुसार अपनी पहचान करना चाहते हैं, वे गुण चैतन्यत्वम, वे चेतन में गुण को जाने, वो चेतन में गुण का अनुभव करें। और भैया, जो जीव आत्मा अपने लक्षण से अपनी पहचान नहीं करना चाहते, चेतन में जो जीव का लक्षण है ना, इस चेतन लक्षण में सत्ता से अपनी पहचान नहीं करना चाहते, वह जीवात्मा शरीर आदि पुद्गल से अपनी पहचान करते रहे, जड़ अचेतन वस्तुओं से अपनी पहचान करते रहे, अशुद्ध कर्तृत्व भोक्तृत्व आदि अशुद्ध परिणामों से अपनी पहचान करते रहे। क्योंकि जो भव्य जीवात्मा चैतन्य लक्षण से अपनी पहचान करेंगे, ज्ञान विज्ञान में सत्ता से अपने धर्म की पहचान करेंगे, स्वचेतन लक्षण में अंतर आत्मा अपने अनंत चतुष्टय में स्वभाव से जो जीव आत्मा अपनी पहचान करेंगे, वह जीव आत्मा जो स्वलक्षण से अपने आप को पहचानेंगे, स्व जाति से अपने आप को पहचानेंगे, भैया वह भव्य जीवात्मा वह धर्म को उपलब्ध हो जाएँगे, वो अपने स्वधर्म को जान लेंगे। आत्मा अपने स्वधर्म में अपने लक्षण को, अपने चेतन लक्षण को अनुभव कर लेगी। आत्मा अपने स्वधर्म को अपने चेतन चेतन में अनंत प्रकाशवान जिसकी सत्ता है, उस चेतन में गुण का अनुभव कर लेगी। अहो, धर्म तो इस चेतनता के अनुभव का नाम है। धर्म तो अपनी चैतन्य में सत्ता को, ज्ञान प्रकाश को जानने और अनुभव करने का नाम है। धर्म तो अकर्ता अभोक्ता में अपने ज्ञायक स्वभाव में निमग्न रहने का नाम है। अरे धर्म तो चैतन्य में अपना निराकार ज्ञान विज्ञान में जो अपना पिंड है, वो निर्विकल्प पिंड, वो आत्मा धर्म स्वरूप है। अनंत गुणों का धर्म, उसका स्व जाति में पुरुषार्थ, उसकी स्व अनुभूति स्वयं उसमें वरत रही है। इस चैतन्य में लक्षण को अनुभव करने वाला भव्य ज्ञानी साधक वह स्वधर्म को जानता है।
उसे स्वधर्म का बोध है। और जिसे स्वधर्म का बोध है, जिसे स्वचेतन लक्षण में धर्म का बोध है, जिसे अपनी स्वसत्ता का बोध है, जिन शुद्ध दृष्टि जो ऐसे अपने स्वरूप को देखता है, जो अपने शुद्ध स्वभाव को देखता है, जो अपने चेतन लक्षण में स्वभाव से अपनी पहचान करता है कि हाँ मैं आत्मा, शुद्धात्मा, परमात्मा, अतीन्द्रिय आनंद में विलास करने वाला चैतन्य में गुणों का स्वामी, हाँ मैं भगवान आत्मा, जो ऐसे अपने चैतन्य में गुण से अपनी पहचान करते हैं, ज्ञान आदि दर्शन आदि अनंत चतुष्टय में अपनी ध्रुव चेतना से अपनी पहचान करते हैं, वह शुद्ध दृष्टि, वह अपने जिन स्वभाव को ध्याने वाले ज्ञानी साधक दुखहीना संसार के समस्त दुखों से मुक्त हो जाते हैं। संसार के समस्त दुखों से मुक्त हो जाते हैं। उनके पास दुखों का अभाव देखा जाता है। देखो भैया, संसारी जीव के पास दुखों का सद्भाव देखा जाता है। संसारी जीवों के पास दुखों की बाढ़ देखी जाती है, दुखों का अनुभव देखा जाता है। संसारी जीव इंद्रिय विषयों में, चिंताओं में, आकुलता में, कसायों में, मोह मद माया में, ये बाहर के जो व्यवहारिक लौकिक संस्कार हैं, इनमें डूबे हुए हैं। उन्हें कर्म धारा क्या है, ज्ञान धारा क्या है, उन्हें कुछ नहीं पता। वो तो डूबे हुए हैं, उन्हें होश ही नहीं है आत्मा का, उन्हें पता ही नहीं है आत्मा क्या है, उन्हें पता ही नहीं परमात्मा क्या है, उन्हें पता ही नहीं तत्व क्या है, उन्हें पता ही नहीं आतत्व क्या है, उन्हें पता ही नहीं श्रद्धा क्या है, उन्हें पता ही नहीं ज्ञान क्या है, जानते नहीं है इन सब चीज़ों को। तो भैया वह अज्ञानी मोही जीव तो संसार में बहिरंधे बहिर्भेरे, वह जीव तो अज्ञान में, कर्तत्व में, मोह की वेदना में, दुख के समुद्र में हर पल डूबे हुए हैं, दुख की प्रतीति में हर पल निमग्न है। ये इंद्रिय विषय भोग आदि जितना ही परिणामन है, विनंद कहा है आचार्य तारण-तरण जिन स्वामी ने कि विनंद ये दुख की अवस्थाएं हैं, ये इंद्रिय विषय भोगों में बदलता हुआ परिणाम, ये दुख का बदलता हुआ परिणाम है। इंद्रिय विषयों में सुख है ही नहीं, यहाँ आकुलता जीव के लिए विकल्प, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। चाहे पुण्य का उदय हो चाहे पाप का उदय हो, सब दुख की परिवर्तित होती हुई अवस्थाएं। क्यों है दुख की परिवर्तित होती हुई अवस्थाएं? हमें तो सुख आभास होता है। भैया आपको सिद्धांत से देखो कि आपको यदि अतीन्द्रिय सुख का वेदन नहीं हो रहा तो आप मिथ्यात्व में परिणमित हो रहे हो, आपका आत्मा मिथ्यात्व में परिणमित हो रहा है, तो नियम से आपका सुख गुण आत्मा के ज्ञान आदि गुण अज्ञान में जो अज्ञान रूप परिणमित हो रहा है, वो आपका सुख नामक गुण विपरीत दुख रूप परिणमित तो हो रहा है। तो अब आपको कुछ भी प्रतिभास हो, चाहे पुण्य के उदय में सुख रूप, बढ़िया हवा ठंडी चल रही है सुख रूप, अरे गर्मी लग रही है दुख रूप, ये दोनों ही दुख के एक, एक दूसरे के काल्पनिक रूप है।
बस। दोनों ही काल्पनिक रूप हैं। गर्मी लग रही है तो भी आप दुखी हो और आहा, बड़ी शीतलता, बड़ी शांति, बड़ी ठंडक, बड़ा आनंद। इंद्रिय विषय भोग का आनंद, हिंसा नंदी में बढ़िया हवा ले रहे हैं, जीवों की हिंसा में बढ़िया मस्त बैठे हुए हैं, बेहतरीन। भैया, ये हिंसा नंदी रौद्र ध्यान में बढ़िया निराकुलता महसूस कर रहा है। तो भैया, ये ये जो है, ये निराकुलता का जो आप अनुभव कर रहे हो, ये निराकुलता नहीं, ये अनंत दुख का ही वेदन है। ये अनंत दुख का ही वेदन है। और इस अनंत दुखों के वेदन में ये जीव बिल्कुल लबालब, बिल्कुल एकदम तन्मय होके, एकदम एकमेक होके, एक जैसा प्रवाहित हो रहा है। हिंसा में आनंद मान रहा है, हिंसा में सुखी हो रहा है, अज्ञान में डूबा हुआ है। हम्म अब ये धर्मात्मा, अरे धर्मात्मा की क्या बात कहते हो भव्य आत्मा, धर्मात्मा की क्या चर्चा करवाओगे, धर्मात्मा की क्या चर्या सुनोगे? धर्मात्मा अर्थात धर्मज्ञ, धर्मज्ञ वे धर्मात्मा अपने चैतन्यमयी गुणों की अनुबोधना में तन्मी तल्लीन है। वह ज्ञानादि गुणों को देखने में तरलीन है, वो अपने शुद्ध स्वभाव के अभ्यास में निमग्न है। उस धर्मात्मा के पास भैया अपना चैतन्य में गुण है, वे वरत रहा है और उसकी दृष्टि ऐसे चैतन्य में जिन स्वभाव अपने वीतराग पद पे होने से, जिन भगवान की आज्ञा को स्वीकार करने से उसकी दृष्टि अपने अनादि अनंत चैतन्य में जो उसका ज्ञायक ज्ञान स्वभाव है, जिसकी ज्ञान विज्ञान में अपनी अतुलित शक्ति है, जो उसका स्वयं का अतीन्द्रिय चैतन्य में प्रकाशित ज्ञान विज्ञानमय जो स्वयं का ममल स्वभाव है, उस निरावरण चेतना पे, उस निरावरण ज्ञान विज्ञान में अनंत गुणों पे, उन गुणों पे जिसकी दृष्टि है। अरे भव्य आत्मा, हम्म, हृदय प्रसन्न होके प्रफुल्लित होके तो सुनो, जिसकी दृष्टि ऐसे जिन स्वभाव पे है, वह भव्य आत्मा, वह जीव इन संयोगों में रहता हुआ भी दुखों से हीन है। इंद्रिय विषय भोगों में पुण्य पाप का परिणमन अच्छा हो या बुरा हो, संयोग नरक की भूमिका हो या फिर मनुष्य पर्याय की भूमिका संयोग हो, कोई सा भी संयोग हो, यदि सम्यक साथ है, यदि धर्म में चैतन्य चेतनत्व चैतन्य में गुण की वर्तना साथ है, वर्तना कह रहा है, तो वह जीव वह जीव नारकीकृत भोगत अंतर समरस घटाघटी।
अंतर समरस घटाघटी। क्या है भगवान ये? क्या है चेतन में तेरी सत्ता? क्या है ज्ञान आदि गुणों की महिमा? ओहो, कैसा अतुलित वैभव है इस चैतन्य में विकास का। ओहो, कितना अतीन्द्रिय आत्मा का कैसा प्रस्फुटित अनंत वैभव है इस चैतन्य में सत्ता का। ओहो, कैसा ध्रुव में उपवन्नम, कैसा ध्रुव में ज्ञान विज्ञान में प्रकाशित हो रहा है ये स्वरूप। ओहो, कैसी इस सत्ता की महिमा, ओहो, कैसा इस स्वरूप का बहुमान। ओहो, कैसा इस अतीन्द्रिय स्वभाव का है, कैसी इस धर्म की महिमा। ओहो, चैतन्य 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 चैतन्य। चिदानंद में चिदानंद में चिदानंद में, जो हर पल बह रहा है अपने बहाव के साथ। शुद्ध बुद्ध जो हर पल बह रहा है अपने बहाव के साथ, जिसको कर्म धाराएँ नहीं थाम सकती, जिसको विकल्प नहीं थाम सकते, जिस चेतना को कोई भी रोड़ा, कोई भी कोई भी बाहरी व्यवहार आचरण, कोई भी बाहरी परिस्थिति, कोई भी आकुलता, अनुकूलता, प्रतिकूलता जिसे थाम नहीं सकती, जिसके चैतन्य में परिणमन को रोक नहीं सकती, कोई भी पर्याय धारा को कोई रोक नहीं सकता, जिसके चैतन्य गुणों की स्वयं की महिमा को कोई दबा नहीं सकता, आवृत नहीं कर सकता। हम्म कोई भी किसी में इतनी सामर्थ्य नहीं है। बस ये जीव स्वयं भूल जाए अपनी शक्ति को तो ये स्वयं अपनी मर्ज़ी से आवृत होता है। जब इसका मन होता है कि मैं मन में रत रहूँ, मिथ्यात्व में रत रहूँ, मोह में रत रहूँ, जब ये जीव अपनी अनंत शक्ति से स्वयं आवृत होता है और जब इस आत्मा का स्वयं का उपादान बलबलाता है, स्वयं के अंतर की चैतन्य ज्योति खिलती है, स्वयं के अंतर का ज्ञान विज्ञान में शुद्ध मार्ग उपलब्ध होता है, स्वयं के अंतर का आत्मा का अनंत बल, अनंत तेज, ऐसा अनंत प्रकाश अंतर से बलबलाता है कि हो ये तो वीतराग में, मैं तो चैतन्य में सत्ता हूँ। जब स्वयं का ऐसा उपादान बलबलाता है, जब स्वयं की अंतर से ऐसी आत्मशक्ति, आत्मगर्जना उपलब्ध होती है क्या हो मैं तो तीनों लोकों का स्वामी हूँ, ब्रह्म में चेतना हूँ, ब्रह्म में अतीन्द्रिय ज्ञाता दृष्टा ज्ञान विज्ञान में चैतन्य स्वभाव। जहाँ अंतर से ऐसी ललकार उत्पन्न होती है, वहाँ ये जीवात्मा स्वयं की इच्छा से ही, स्वयं की स्व इच्छा शक्ति से ही स्वयं मुक्त हो जाता है।
हम्म। स्वयं की इच्छा शक्ति से स्वयं मुक्त हो जाता है। और जब स्वयं अपनी स्व चेतना की इच्छा शक्ति से रहित होता है, अपनी स्व साधना से रहित होता है, पर्यायों को देखता है, तब स्वयं तब स्वयं इसी की इच्छा से ही ये संसार में परिभ्रमण करता है। इसे संसार में भटकाने वाला भी कोई दूसरा नहीं है और इसे संसार से तारने वाला भी कोई दूसरा नहीं है। हम्म, आत्मा स्वयं आत्मा का तारणहार है। हम्म, आत्मा स्वयं आत्मा का केवनहार है, स्वयं आत्मा का तारणहार है। हम्म, विश्वास है भैया, आत्मा स्वयं आत्मा का तारणहार है। आत्मा स्वयं आत्मा को पार ले जाने वाला है। आत्मा स्वयं आत्मा को इस भवसागर समुद्र से तारने वाला है। आत्मा स्वयं कारण है और आत्मा स्वयं कार्य है। आत्मा में ना कार्य का अलग भेद नहीं है, आत्मा में कारण का अलग भेद नहीं है, आत्मा में कार्य कारण एक अभेद है और ये आत्मा अपने कार्य कारण से स्वसिद्ध चैतन्य में परमात्मा है, चैतन्य में परमात्मा है। स्व कार्य कारण से सिद्ध, स्व चतुष्टय में, स्व आनंद में, स्व के कार्य स्व के कारण से स्वयं सिद्ध अतीन्द्रिय आनंद में चैतन्य में स्वरूप वाला है। आत्मा स्व कारण से स्वयं में सिद्ध है। आत्मा स्व कारण से स्वयं में शुद्ध है। आत्मा स्व कारण से स्व अपने ही अनंत गुणों का स्वयं स्वामी है। आत्मा स्व कारण से ही अनादिकाल से अजर अमर अविनाशी शाश्वत विज्ञान में केवल ज्ञान की चेतन ज्योति शक्ति से संपन्न अपनी ही अनंत अवगाहना में स्वयं अपने शुद्धात्म प्रदेशों में निवास करने वाला स्वयं अनंत गुणों का निधान है। वो अपने में स्वयं संपूर्ण है, वो स्वयं ब्रह्म है, वो स्वयं निराकार चेतन स्वरूप, वो स्वयं शिव स्वरूप है, अतीन्द्रिय अगोचर सत्ता का स्वामी है, स्वयं मुक्ति का स्वयं नाद है वो। आत्मा स्वयं ईश्वर है। वो अपनी इच्छा से परिणमित होता है, वो अपनी इच्छा शक्ति से परिणमित होता है। उसके प्रसाद को कोई ढाक नहीं सकता।
उसकी स्व इच्छा को कोई परिवर्तित नहीं कर सकता। स्वाधीन सत्ता है वह। ब्रह्म में नाद है उसका। तीनों लोकों में गर्जना है उसकी। अरे वो अविनाशी शाश्वत चैतन्य पद, वो अभेद तिंकोत्कीर्ण ज्ञाया ज्ञान विज्ञान में, वो अनंत ब्रह्म में स्वरूप। अरे वो ही तो मैं हूँ, गुण चैतन्य इस चैतन्य में गुण को ग्रहण करने वाला वही धर्मात्मा है। धर्म में आचरण करने वाला इस चैतन्य में गुण को ही अपने लक्षण को ही पहचानता है। और ऐसा धर्मज्ञ, ऐसा धर्मात्मा जीव अपने ही स्वभाव को देखने वाला, शुद्ध स्वभाव को देखने वाला, ऐसा धर्मात्मा जीव दुखहीना, दुखों से मुक्त रहता है भैया। उसके लिए इंद्रिय सुख दुख एक कल्पना है, उसके लिए जन्म मरण एक कल्पना है, उसके लिए संसार परिभ्रमण की यात्रा एक कल्पना है, उसके लिए मन वचन काय का परिणमन एक कल्पना है, कवि की कल्पना है जिस कल्पना में वो प्रभावित नहीं होता, जिस कल्पना को वो सत्य नहीं मानता, जिस कल्पना को वो यथार्थ नहीं मानता, जिसे इस संसार परिभ्रमण को जिसे वो एक धोखा और काल्पनिक अवस्था समझता है, वह जीव ही धर्मात्मा है। दुखों को नश्वर जानता है और शाश्वत सुख अतीन्द्रिय आत्मा को ध्रुव ज्ञान विज्ञान में जानता है। ऐसा शुद्ध दृष्टि श्रावक, उसका लक्षण क्या है भैया? उसका लक्षण चेतना है भैया। चेतना लक्षण के साथ साथ और क्या लक्षण है? तो आचार्य तारण-तरण देव कहते हैं संप्रोसी तत्वम सोई ज्ञान रूपम। उसका एक और लक्षण है कि वो संपूर्ण जितने भी तत्व हैं उनको पहचानता है। लेकिन गुरुदेव कैसा पहचानता है? कहने लगे वो संपूर्ण तत्वों को जिनेन्द्र भगवान जैसा कह रहा है वैसे ही जानता है, लेकिन ध्यान रखना सोई ज्ञान रूपम, उन्हें पर ही जानता है। मैं तो स्वयं ज्ञानानंद ज्ञान विज्ञान में स्वरूप वाला हूँ। ऐसे अपने स्वतत्व को ज्ञानमय अभेद स्वरूप को स्वयं में पहचानता है कि हो मैं तो ज्ञान विज्ञान में जानन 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 जानन, मैं तो जानन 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 जानन, मैं तो ध्रुव प्रकाश में चेतन शक्ति मात्र हूँ। मैं तो ध्रुव प्रकाश में चेतन शक्ति मात्र हूँ। मेरा अनंत, मेरा अनंत परिणमन तो मेरे अनंत स्वभाव में स्वयं परिणमित हो रहा है।
मेरा अनंत ज्ञान में परिणमन तो मेरी अनंत ज्ञान में चेतना में स्वयं परिणमित हो रहा है। मेरी अनंत शक्तियाँ तो मेरे अनंत अनंत गुणों में स्वयं ही उछल रही हैं। स्वयं ही उछल रही हैं। अनंत का अनंत विलास। चैतन्य आत्मा आत्मा अनंत है। अनंत अनंत गुणों का पिंड है। ये अनंत अनंत गुण स्वयं में अनंत रूप बलस, बिलस रहे हैं। संप्रोसी तत्वम सोई ज्ञान रूपम। ये शुद्धात्म तत्व, ये अनंत गुणों का संपदा का निधान, ये अनंत गुण में चेतन संपदा का स्वामी, ये मेरा ही ज्ञान में रूप तो है। मैं अभेद चैतन्य ज्योति ज्ञान पिंड परमात्मा तो हूँ। संप्रोसी तत्वम सोई ज्ञान रूपम और व्रजंती मोक्षम क्षण में ऐसा जानने वाला श्रावक, साधक, ज्ञानी, भव्य आत्मा शीघ्र ही क्षण मात्र में मुक्ति को, मोक्ष की सिद्धि की संपत्ति को उत्पन्न कर लेता है। ये हो गया मोक्ष मार्ग कंप्लीट। भाई कहाँ से प्रारंभ हुआ था? चेतनता से। कहाँ पूर्ण हो गया? चेतनता पे। भाई कहाँ, कौन से अनुभव से प्रारंभ हुआ था? एक समय में अपने आत्मा के अनंत गुणों का जो शुद्धात्म स्वभाव का वेदन किया था, उससे प्रारंभ हुआ था। भैया मोक्ष मार्ग कहाँ पूर्ण हो गया? वो ही स्व समय जहाँ निरंतर अविरल रूप से प्रतीति में, अर्थात जैसे सिद्ध भगवान को प्रति समय अपने आत्मा का अनंत उपभोग हो रहा है, ऐसा स्वानुभव में जहाँ वो वो समय समय में लीन हो गया, जहाँ वह एक समय का अनुभव जो प्रथम में हुआ था, वो ही समय समय रूप हर समय ऐसे अनंत तुष्ट के वेदन में निमग्न हो गया, समझ दो उस समय मोक्ष मार्ग पूर्ण हो गया। फिर कुछ समझ में नहीं आया। अरे जहाँ समय समय में जाके मिल गया, जहाँ आत्मा अपने आत्म स्वभाव में जाके मिल गया, जहाँ ज्ञान ज्ञान में, दर्शन दर्शन में, आत्मा आत्मा में स्वयं में लय हो गए, वहाँ शुद्ध प्रकाशवान केवल ज्ञान अनंत ज्योति स्वयं में प्रस्फुटित हुई। और जहाँ शुद्ध केवल ज्ञान में अनंत ज्योति प्रस्फुटित हुई, वहाँ एकमात्र मुक्ति श्री बरतने लगी।
वहाँ सिद्धत्व बरतने लगा, वहाँ अपना पूर्णत्व बरतने लगा। जहाँ समय समय में निमग्न हुआ, जहाँ समय समय में ले हुआ, जहाँ ज्ञान ज्ञान में ले हुआ, वहाँ ज्ञानानंद हरसने लगा, वहाँ ज्ञानानंद विलसने लगा, वहाँ परम आनंद ज्योतन ज्योति स्वरूप विलसने लगा, वहाँ मुक्ति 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 विलसाई, वहाँ अपना मुक्त स्वभाव हुलसने लगा, विलसने लगा, अपने अनुभव में आने लगा। और जहाँ ऐसा अपना स्वभाव अपने अनुभव में आने लगा, जहाँ ऐसा अपना अतीन्द्रिय स्वभाव अपने वेदन में आने लगा, वहीं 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 धर्म है, वहीं मुक्ति है, वहीं दुखों का अंत है, वहीं अपना संपूर्ण तत्व चैतन्य में प्रकाशित अपना ममल स्वभाव है। जहाँ मुक्ति मुक्ति में विलसे, जहाँ आत्मा आत्मा में विलसे, जहाँ सुख सुख में विलसे, जहाँ आनंद आनंद में विलसे, जहाँ जहाँ स्वसत्ता स्वस्वरूप में विलसे, वहाँ मुक्ति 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 विलसाई। वहाँ आनंद आनंद में विलास कर रहा है, वहाँ सुख सुख में विलास कर रहा है, वहाँ चेतना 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 विलास कर रही है, वहाँ ध्रुवता ध्रुवता विलास कर रही है। जहाँ जो विलास कर रहा है अनंत विलासी चैतन्य महाप्रभु, अनंत विलासी ध्रुव महाप्रभु, जहाँ स्वयं स्वयं चेतना चेतना में, आत्मा आत्मा में, मैं मुझमें विलास कर रहा हूँ, वही तो धर्म है, वही तो धर्म है, वही तो धर्म है। क्या है आत्मन, तुम अपने ऐसे धर्म को प्राप्त करना चाहते हो? अरे तुम तो उस धर्म को प्राप्त करना चाहते हो जो क्रिया में है, कांड में है, आडंबर में है, इंद्रिय विषय भोगों में, शुभ अशुभ परिणाम में है, कर्तत्व भोक्तत्व रूप अहंकार में है। तुम तो ऐसे अशुद्ध को धर्म मानते हो जो पुण्य में हो, पाप में हो, कर्तव्य में हो, भोक्तत्व में हो, जो जन्म में हो, जो मरण में हो। हे जीव आत्मा, तुम तो ऐसे असूची में शरीर के परिणमन को धर्म मानते हो, ऐसी असूची में अशुद्ध परिणमित होती हुई शुभ अशुभ धाराओं को धर्म मानते हो। ये तो मूल धर्म का लक्षण नहीं, ये तो मूल अज्ञानता का लक्षण है। मन के परिणमन में बह जाना, उसमें कुछ भी उल्टा सीधा विचार करना, मन की धाराओं से घबरा जाना, उससे भयभीत बने रहना, अरे भव्य आत्मा, ये तो अज्ञानता का लक्षण है। और अज्ञानता का लक्षण जहाँ दिखाई दे वहाँ धर्म नहीं होता। नोट करो, बहुत विशेष पॉइंट है यहाँ।
बहुत विशेष है ये चर्चा और बहुत विशेष है ये धर्म को ग्रहण करने का भाव जिनके अंतर है, उनके लिए बहुत विशेष है ये सूत्र है कि जहाँ भी अज्ञानता का भाव, प्रादुर्भाव पाया जाएगा, वहाँ धर्म नहीं जन्म लेगा, वहाँ धर्मात्मा नहीं जानने में आया आएगा। जहाँ भी अज्ञान और मिथ्यात्व का मत दिखाई देगा, वहाँ धर्म नहीं हो सकता। संस्कारों का जहाँ पोषण होगा, वहाँ धर्म नहीं हो सकता। भैया, धर्म तो इन सब शुभ अशुभ परिणतियों से परे है। धर्म तो इन सारे संयोग और संयोगी भाव से अलग है। धर्म तो इन सारी मोह माया और अज्ञान में धाराओं, धारणाओं से अलग है। धर्म तो वह शक्ति है, धर्म तो वह स्वरूप है जो स्वयं में बरतने वाला अपना शाश्वत पिंड परमात्मा है। धर्म तो वह तेज है, धर्म तो वह शौर्य है जो स्वयं में विलसने वाला अनादि अनंत चैतन्य परमात्मा स्वरूप है। धर्म तो वह रूप है जो अविरल अविरल, अविगत अपने में स्वयं बिलसता हुआ अनंत आत्मबल रूप, जो स्वयं का अनंत अनंत ये समझो, अनंत वीर है आत्मा का, अनंत पौरुष, उसका नाम धर्म है भैया। तो याद रखना, जहाँ चैतन्यता वहाँ धर्म, और जहाँ ज्ञानता वहाँ कर्म। जहाँ आत्मज्ञ, आत्मा में आत्मा का आत्मावलोकन, वहाँ मुक्ति। और जहाँ पर पर्याय में परिणमन में हम्म, उनमें दृष्टि एक में एक, उस रूप ही स्वीकारता, उस रूप ही मूर्छा, और उस रूप ही अपने आप को मान के वहीं उलझना, अज्ञान अज्ञान अज्ञान। और जहाँ अज्ञान जन्म ले लेता है वहाँ धर्म गौण हो जाता है, मिटता नहीं है लेकिन, क्योंकि धर्म वस्तु का स्वभाव है। जहाँ अज्ञानता जन्म ले लेती है वहाँ धर्म गौण हो जाता है। लेकिन एक बात याद रखना चेतन, जहाँ धर्म जन्म ले लेता है, अनुभव में आ जाता है, वहाँ अज्ञानता नष्ट ही हो जाती है, वहाँ क्षीण हो जाती है, गौण नहीं होती।
हाँ ज्ञानता के उदय होने पे धर्म गौण होता है, चैतन्यता को जीव विस्मरित कर देता है। ये तो बहुत, यही तो दुर्दशा है, यही तो बहुत आश्चर्य की बात है। धर्म गौण हो जाता है, बस गौण कर देता है। लेकिन भव्य आत्मा जहाँ धर्म जन्म ले लेता है, वहाँ अज्ञानता गौण नहीं होती। याद रखना, अज्ञानता निस्त नाबूद, अस्तित्वहीन और तो और पूरी तरीके से क्षय विनाश को प्राप्त होती है। जहाँ धर्म का प्रकाश होता है, वहाँ ज्ञान, केवल ज्ञान में प्रकाश जन्म लेता है और अनंत काल के लिए सिर्फ वो केवल ज्ञान ही प्रकाशित होता है बस। फिर अज्ञानता कभी उत्पन्न ही नहीं होती। इसलिए धर्म की महिमा श्रेष्ठ है। अज्ञान क्षय हो जाता है ना, धर्म की शक्ति से क्षय हो जाता है, लेकिन अज्ञान की शक्ति से धर्म क्षय नहीं होता। इसलिए धर्म की महिमा विशेष है। याद रखो, कितनी ही ताकत लगा लो, पूरे तीनों काल के तीनों लोगों को सारे कर्म कितनी ही ताकत लगा ले, निगोद की एक समय की वर्तमान अवस्था में वे क्यों ना परिणमन होने लगे, लेकिन फिर भी इस आत्मा के धर्म को कोई नष्ट करने में सामर्थ्य नहीं है, कोई भी सामर्थ्य नहीं है। और यदि ये आत्मा अपनी ही चैतन्य ज्योति के प्रकाश को एक समय के लिए यदि उछाल ले कि अहो मैं ध्रुव शुद्ध चैतन्य में परमात्मा हूं, तो देखो गिजाई की पर्याय से निकले हुए वो चक्रवर्ती के 108 पुत्र या 1008 कितने हैं, कोई संख्या कंफर्म नहीं आती, वह पूरे 108 पुत्र वो एक ही भाव में सीधे केवल ज्ञान। ये तो चैतन्य ज्योति की महिमा है भैया। इसका पुरुषार्थ तो यही जानता है बस, इसकी शक्ति तो यही पहचानता है बस, इसका तेज तो सिर्फ यही अनुभव कर सकता है, इसकी सामर्थ्य, इसकी शक्ति का अवलोकन तो सिर्फ यही कर सकता है, बाकी इसके अलावा इसकी शक्ति, इसकी सामर्थ्य को कोई नहीं जान सकता। अरे एक समय में निर्माण करा दे, ये इसकी सामर्थ्य है। इसकी सामर्थ्य, इसकी शक्ति अचिंत है। अपने धर्म का स्वभाव अचिंत है। इस चैतन्य लक्षण में अपने निज स्वभाव की महिमा अचिंत है। इसकी रमणता अचिंत है। इसकी श्रद्धा, इसका ज्ञान, इसका चारित्र अचिंत है। इसके अंतर में उत्पन्न होने वाला अनंत वीर, अनंत शोर अचिंत है। इसे ना कोई कह सकता, ना इसका कोई चिंतन कर सकता। ये अपनी बलवत्ता को, अपने शोर को, अपनी प्रभुता को स्वयं ही जानता है और ये स्वयं ही जानता है कि कब इसको क्या करना है। ये तो इसकी दृष्टि पर निर्भर है। ये पल में सृष्टि बदल दे, दृष्टि बदल के पल में सृष्टि बदल दे। अभी आली जो रो रहा हो संसार में, अहो कितने कर्म है, अहो कितनी पर्याय है, अहो कितने राग देश है, अहो कितना मोह है, अहो कितना अंधकार है, कहो तो खूब रो रहा हो, कोई खूब रुदन कर रहा हो, और पल में ये दृष्टि बदल दे, पल में ये उपादान अंतर से उत्पन्न होके आ जाए, पल में एक मिनट में, एक सेकंड में, यदि ये एक समय में यदि पलट के आ जाए, इसकी महिमा उजागर होके आ जाए, ये पलट जाए, एक समय में दृष्टि पलट दे, तो कहो वह जी वो कहने लगे कि कौन सा दुख, कौन सी पर्याय, कौन सा मोह है, कौन सा संसार, किसकी चर्चा कर रहे हो? मैं तो आज जन्मा अजर अमर अविनाशी शाश्वत आदि अनादि शुद्ध, मैं तो अनादि से चिर निमग्न अपने केवल ज्ञान ज्योति में आचरण कर रहा हूँ। मैं तो ध्रुव प्रकाशक चेतन ज्योतिर्मय तत्व हूँ। अब भी आली एक समय में पूरी कायनात पलट दे, हम्म। एक समय में कायनात पलट दे, एक समय में। ऐसा प्रभुतावान है मेरा चैतन्य तत्व। और इसकी लीनता की चर्चा कर रहा है आचार्य तारण-तरण जिन स्वामी कि जय धर्म लीना गुण चैतन्यत्वम। यह है चैतन्य की शक्ति। पहचानो, धर्म को जान सकते हो तो जानो, जिसके मात्र ग्रहण कर लेने मात्र से ते दुख हीना, सारे दुख छूट जाते हैं। जिन शुद्ध दृष्टि स्वयं जितेंद्रिय आनंद स्वभाव की दृष्टि प्रकट होती है, संप्रोषी तत्वम सोई ज्ञान रूपम, संपूर्ण शुद्ध आत्म प्रदेशी ये परम अतीन्द्रिय आनंद में निमग्न स्वरूप स्वयं दृष्टि में उपलब्ध होता है। और भव्य आत्मा ऐसा स्वभाव ही दृष्टि में अकेला नहीं आता। संप्रोषी तत्व ऐसा ज्ञान ज्ञायक स्वभाव अकेला नहीं आता। फिर ऐसा ज्ञान ज्ञायक स्वभाव जहाँ पूर्ण चतुष्टय में स्वभाव, पूर्ण ज्ञायक ज्ञान स्वभाव, जहाँ ये पूर्ण ज्ञायक ज्ञान स्वभाव आता है वहाँ साथ में मुक्ति श्री का अनुभव और अपने अनंत सुख की अतीन्द्रिय आनंद की रमणता, इसको भी साथ निर्विकल्प आनंद और सुख को अपने साथ लेके आता है। अपनी आत्मा के बोध को, अपनी आत्मा के अतीन्द्रिय आनंद अनंत संपदा को साथ लेके आता है। एक समय में अनंत गुणों की स्वानुभूति को साथ लेके आता है। ये खाली नहीं आता ये आत्मा। ये जब आत्मा जब भी अनुभव में आता है तो अपने अनंत गुणों के वेदन के साथ अनुभव में आता है। अरे भव्य आत्मा, तुझे कभी ऐसे चैतन्य की महिमा नहीं आई।
हे भव्य आत्मा, कभी तुझे अपने ऐसे अतीन्द्रिय आत्म स्वरूप की महिमा नहीं आई। हे भव्य आत्मा, कभी तूने अपने ऐसे निरावरण स्वभाव को अनुभव नहीं किया कि देखो शुद्ध है जो शुद्ध है, शुद्ध है जो शुद्ध है। धर्म मैं है जिसकी सत्ता, जय धर्म लीना गुण चैतन्य। धर्म मैं है जिसकी सत्ता, वो गुण चैतन्यवान मैं प्रभु हूँ। आनंद में है जिसकी सत्ता, वह ध्रुव धाम त्रिकाली में हूँ। अरे केवल ज्ञान में है जिसका स्वरूप, वो ज्ञायक परमात्मा में हूँ। अरे प्रभु, अनंत उपकार आपका जिनेन्द्र सर्वज्ञ परमात्मा, जो मुझे मेरे धर्म का, मुझे मेरी लीनता का परिचय करा दिया। ओ तारण तरन स्वामी, आपने मुझे मेरे ही सुख से, मेरे स्वभाव से मिला दिया। अरे दुख तो क्षण मात्र में क्षीण हो गए, चिंताएँ तो क्षण मात्र में गलित हो गई। ओहो, विकल्प तो एक समय में मिट गए गुरुदेव। इन विकल्पों का तो पता ही नहीं लगा कब गल गए। इन संयोगी दुखों का तो पता ही नहीं लगा कहाँ चले गए। ओहो, जिन्हें मैं बहुत भारी भूत करता था, जिन कसायों को मैं बहुत महत्वपूर्ण मानता था, जिन पर्यायों को और जिन परिणामों को मैं बहुत भारी भूत करता था, हे गुरुदेव, मुझे तो उन कर्मों का, उन कसायों का, उन विकारी भाव का पता ही नहीं मिला कि वो कहाँ चले गए। आपके एक उपदेश ने ऐसे सत्य ज्ञान की ज्योति की चिंगारी मेरे अंतर में जला दी। आपके जिनेंद्र भगवान के एक एक उपदेश ने, जिनेंद्र भगवान के इन वचनों ने मेरे हृदय में ऐसी सम्यक्त की चिंगारी उपलब्ध करा दी गुरुदेव कि अब मैं दुखों को खोजता हूँ तो वो मुझे मिलते नहीं है। अब मैं आकुलता से मिलना चाहता हूँ कि आकुलता मुझसे आके मिलो तो थोड़ी देर, तो वो आकुलता कहती है, अरे हम तो उसके पास जाते हैं, हम तो उसके पास जाते हैं। किसके पास? जो अज्ञानता का साथ देता है। हम तो उसके पास जाते हैं जो मोह राग आदि विकारी विभाव परिणाम का साथ देता है। हम तो उसके साथ जाते हैं जो अनिष्ट रूप शरीर संयोग आदि पर्याय परिणमन को देखता है। लेकिन हम उसके साथ तो टिक ही नहीं सकते, हम उसके साथ तो रह ही नहीं सकते। किसके साथ नहीं रह सकते? जिन शुद्ध दृष्टि, जिन भव्य जीवों की दृष्टि शुद्ध स्वभाव को देख लेती है, जिन भव्य जीवों की दृष्टि अपने धर्मात्म अर्थात अपने चैतन्य में स्वभाव धर्म को उपलब्ध कर लेती है, अपने संपूर्ण तत्व का अनुभव जिन्हें होता है, हम ऐसे मुक्ति में निवास करने वाले, ऐसे सिद्धि में विलास करने वाले, ऐसे आनंद में रत रहने वाले, ऐसे ज्ञानी जीवों से हम मिलन ही नहीं कर सकते।
क्योंकि हम अज्ञानता से, इंद्रिय विषयों से हमसे मिलन करने के लिए अज्ञानता चाहिए, अज्ञानता दुख से मिलने के लिए अज्ञानता चाहिए, दुख का अनुभव करने के लिए अज्ञानता चाहिए, दुख में डूबने के लिए अज्ञानता चाहिए। अज्ञानता नहीं तो दुख नहीं हो सकता। दुख में निमग्न होने के लिए अज्ञानता चाहिए, अज्ञानता अनिवार्य है। दुख के लिए अज्ञानता अनिवार्य है, दुख के लिए अज्ञानता अनिवार्य है। जहां जहां दुख तहां तहां अज्ञानता। जितना अधिक अधिक दुख उतनी गहरी गहरी अज्ञानता, जितनी अधिक अधिक पीड़ा उतना गहरा कर्तृत्व भोक्तृत्व राग आदि परिणाम। जितनी ज्यादा ज्यादा परेशानियां, जितनी ज्यादा ज्यादा चिंताएं, उतना ज्यादा पर पर के प्रति अनुराग, अज्ञान भाव, मिथ्यात्व भाव, मोह भाव। जितना गहरा, जितना गहरा अंधकार, उतनी घनघोर रात्रि, अमावस्या की काली रात। अज्ञान अनिवार्य है। पीड़ित होने के लिए अज्ञान अनिवार्य है, आकलित होने के लिए अज्ञान अनिवार्य है, चिंतित होने के लिए अज्ञान अनिवार्य है। लेकिन हे भव्य आत्मा, अंतर हृदय से सुनो, अंतर आत्मा से ग्रहण करो। ज्ञान की एक चिंगारी उत्पन्न होते ही ना अज्ञान टिकने वाला और या ना ये दुख दिखने वाले। <laughs> ना ये आज जो संयोग में कर्म उदय चल रहे हैं, ना ये कर्म उदय दिखने वाले, ना इनकी कोई आकुलता दिखने वाली। मैंने लाखों बार कहा है, मतलब लाखों बार से अर्थ अभिप्राय ये है, बार बार जिन वचनों के, इन गुरुदेव के वचनों के सहकार में बार बार इस बात को कहा है कि हे भव्य आत्मा, आज तुझे वर्तमान पर्याय में जो दुख है, या वर्तमान पर्याय के जो अपरा-, अपराध है, या वर्तमान पर्याय का जो अनंत परिणमन है, पता सिद्ध शिला जाने के बाद तुझे कौन महा आके कहेगा कि तूने क्या अपराध किए थे, क्या पुण्य किए थे, क्या पाप किए थे। अरे जो अपने चैतन्य की अनुभूति में निमग्न हो गए, जो अपने ज्ञान विज्ञान में रत हो गए, उनसे कौन पूछेगा कि तुमने कौन कौन से कर्मों का वेदन किया था, क्या न्याय था, क्या अन्याय था। अरे सब परिणमन गल जाएगा चेतन। बार बार इस कथन को कहता हूँ कि जहां अंतर जाओगे वहां कौन तुमसे पूछेगा कि मन में कैसे विचार चल रहे थे, तुम कैसा मोह कर रहे थे, तुम्हें कितना राग था उससे, तुम्हें कितने अशुभ परिणाम थे, तुम्हें कितना मोह था उससे, कौन बताएगा, कौन पूछेगा तुमसे, कौन परिचय मांगेगा।
लेकिन तुम खुद इस मन से इतना मोह करते हो कि तुमसे कोई नहीं पूछने वाला कि तुम्हारे परिणाम कैसे थे, तुमसे कोई नहीं पूछने वाला कि तुम्हारी क्रियाएं कैसी थी, तुमसे कोई नहीं पूछने वाला कि तुम्हारे संयोग कैसे थे। लेकिन तुम मन के ऐसे मुरीद हो, मन के ऐसे मोही हो, अज्ञान के ऐसे रसिया हो कि तुम स्वयं मानता है बनाते जा रहे हो मन की, तुम स्वयं मरते जा रहे हो मन में, तुम स्वयं दबते जा रहे हो मन में। तुम तो स्वयं बता रहे हो कि हम पापी हैं, हम अज्ञानी हैं, हम करता है, हम भोगता है। तुम तो स्वयं अपनी पहचान अपने से कर रहे हो ना। जिनेन्द्र भगवान जैसी पहचान करा रहा है वैसी कहाँ कर रहा है? जैसा धर्म का स्वरूप जिनेन्द्र देव बता रहा है वैसा तुम कहाँ देख रहे हैं? जैसे वस्तु स्वभाव को जो सर्वज्ञ परमात्मा बता रहा है, आकर्ता अभोक्ता चिदानंद में विलास करने वाला अपना चैतन्य घन पिंड परमात्मा स्वरूप, जैसा कमल ज्ञायक स्वभाव जिनेन्द्र परमात्मा दिखा रहे हैं, वैसा कहाँ देख रहे चेतन राज? यदि वैसा ज्ञायक स्वभाव देखो, यदि वैसा चैतन्य पिंड परमात्मा स्वभाव अपने अंतर में देखो, यदि वैसा स्वानुभव गम में अतीन्द्रिय आत्म प्रकाशक शुद्ध चेतन में निर्मल ज्ञान विज्ञान में अनंत शक्तियों का धारी, यदि वैसा परम अतीन्द्रिय आनंद अपने अंतर में देखो तो तुम्हें तीन काल में कोई आवृत कर दे, ऐसी तीन लोक में किसी कर्म की ताकत नहीं। तुम्हारी चेतना को कोई ढाक दे, तीन लोक में ऐसा कोई दूसरा पुद्गल परमाणु नहीं, कोई नहीं है चेतन, कोई नहीं है तुम्हारी तुम्हारी शक्ति के आगे, तुम्हारी सामर्थ्य के आगे, तुम्हारे बलवान, तुम्हारे अतीन्द्रिय अवलवली स्वभाव के आगे, तुम्हारी अचिंत चिंतामणि जो चैतन्य महाशक्ति है उसके आगे एक समय भी यदि कोई टिक सके, ऐसी किसी कर्म की प्रकृति में ताकत नहीं है, आज तक नहीं है। हम्म। लेकिन तुम्हें अपने आनंद में, अपने अतीन्द्रिय आनंद में, अपने सुख में, अपने ध्रुव में बिलसते हुए अपने स्वस्वामित्व, अपने स्वस्वरूप, अपने ज्ञान विज्ञान में स्वभाव का अहम तो जागे, अहो मैं तो ब्रह्म में चैतन्य, अपना ज्ञान विज्ञान में चैतन्य स्वरूपी परमात्मा हूँ। तो मैं ऐसा स्वाभिमान तो उत्पन्न हो। मानम मान लोकांतम ध्रुवम, मानम मान लोकांतम ध्रुवम, मानम मान लोकांतम ध्रुवम, मानम मान लोकांतम ध्रुवम, मानम मान लोकांतम ध्रुवम। सोहम दे मध्येसु यो जानाति सा पंडिता।
मैं तो वो ब्रह्म में चेतना हूँ जो लोकालोक को प्रकाशित करती है। मैं तो वो दिव्य अतीन्द्रिय आनंद में सौर हूँ जिसकी एक गड़गड़ाहट, एक गर्जना पे घन घातिया कर्म विलीन हो जाते हैं। ओहो, मैं तो वह अद्भुत चैतन्य प्रकाश हूँ जिसकी एक ज्योति से कर्म आवरण क्षीण हो जाते हैं। ओ, मैं तो वह विज्ञान में विज्ञान में ऐसा केवल ज्ञान में प्रकाशक चैतन्य ज्योतिर्मय स्वरूप हूँ जिसकी एक छटा से, एक मात्र जिसकी एक मात्र किरण से, अरे अज्ञान को ज्ञान, मोह, मद, मत्सर, ये अनादि काल के संस्कार क्षीण हो जाते हैं। मेरी नहीं मानो तो गुरुदेव की मानो। व्रजंती मोक्षम क्षण में केत्वम, व्रजंती मोक्षम क्षण में केत्वम, व्रजंती मोक्षम क्षण में केत्वम। एक क्षण में मुक्ति को पाओगे चेतन, शीघ्रता से आनंद को पाओगे, शीघ्रता से आत्मा का वह बहुमान पाओगे, शीघ्रता से आत्मा का वह स्वाभिमान पाओगे, शीघ्रता से आत्मा का वो हर्ष पाओगे, शीघ्रता से आत्मा की तुम वो अनुभूति पाओगे जो स्वयं केवल ज्ञान ज्योति स्वरूप प्रकाशमय है। एक क्षण में तुम उस सत्ता को पा जाओगे। एक क्षण में आत्मा ने, एक क्षण में, एक क्षण में तुम उस केवल ज्ञान में ज्योतिर्मय सत्ता को पा जाओगे। हाँ मैं पा जाऊँगा, हाँ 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 हाँ, मैं एक क्षण में ज्योति को पा जाऊँगा। इतना इतना विश्वास हो। अरे ये भय ना हो कि केवल ज्ञान भैया चार भव बाद होगा। अरे ऐसा प्रमाण ना हो कि चार भव बाद मुक्ति होगी। अरे कहाँ लगे हो बब्बे, जिस क्षण चाहे उस क्षण मुक्ति। अरे साधक, ज्ञानी साधक तो हर क्षण हर समय इस आस में जीता है। उसके पास स्व की आत्मा की स्वयं की स्व इच्छा शक्ति इतनी प्रबल होती है, स्वयं की आत्मशक्ति इतनी प्रबल होती है कि वो हर समय इस सत्य में जीता है कि मैं केवल ज्ञान में स्वरूप, जब चाहूं जब सामर्थ्य में अपना केवल ज्ञान प्रगटा लूंगा। इस पंचम काल में उत्पन्न नहीं होगा, ऐसा विकल्प भी उसे नहीं आता। उसे तो जानता सब है, वस्तु सब सब ज्ञान में रहता है, लेकिन उसका उछलता हुआ उबलता हुआ पुरुषार्थ, उसकी उछलती हुई उबलती हुई आत्मसत्ता अर्थात उत्साहित होता हुआ उसका बहुमान और रोमांच तो कहता है कि अभ्याली केवल ज्ञान को छू के आते हैं। अंतर में ही तो है। अभ्याली निर्विकल्पता को छू के आते हैं हम, अभ्याली अपने अनंत तेज को अनुभव करके आते हैं हम, अभ्याली अंतरोन्मुख होके अपने ध्रुव शाश्वत सिद्ध पद को प्रगटाते हैं हम, अभी सिद्धों जैसे अनुभव को प्रगटाते हैं हम।
जी, ये रहती उसके अंतरात्मा की शक्ति, ये रहता उसके अंतरात्मा का बल। और ऐसा अंतरात्मा का बल जहाँ स्वयं स्वयं में गर्जना करता है, ऐसे अंतरात्मा का बल जहाँ स्वयं में नाद करता है, ऐसे अंतरात्मा का बल जहाँ रोम रोम में प्रस्फुटित होता है, ऐसी अंतरात्म चेतन ज्योति शक्ति जहाँ प्रदेश प्रदेश में प्रकाश फैलाती है, शुद्ध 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 शुद्ध, जहाँ ऐसा प्रदेश प्रदेश में रोम रोम में प्रकाश फैलाती है, वहाँ ये जीवात्मा क्षण में मुक्ति को पा जाता है। एक क्षण में मुक्ति को पा जाता है, एक क्षण में सिद्धि को पा जाता है, एक क्षण में अपने अंतर में विद्यमान रत्नात्रय निधि को उपलब्ध कर लेता है और निहाल हो जाता है। सादी अनंत काल के लिए उस अतीन्द्रिय सुख को भोगने के लिए तैयार हो जाता है, जो इसका ही अंतर में इसका ही ममल स्वभाव है। सादी अनंत काल के लिए उस अतीन्द्रिय सुख भोगने के लिए, उस अतीन्द्रिय आत्मसत्ता का रसपान करने के लिए ये पात्र जीव, इसका पात्र इतना इतना विशाल, इतना विराट हो जाता है कि इसके पात्र में अनंत गुणों का रसपान एक बार में समाता है। इसका उपयोग इतना विशुद्ध, इतना विशाल हो जाता है, ये अपनी पूरी सर्वांग में उत्पन्न अनंत गुणों की सत्ता को एक बार में अनुभव करता है कि अर्क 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 सर्वांग है ज्योति, ऐसा स्वयं में अनुभव करता है। ज्योति स्वरूप सर्वांग में प्रकाशवान स्वयं को ही अनुभव करता है, स्वयं को ही, स्वयं को, स्वयं को, स्वयं में। यही यही तो है सब, बस यही है आत्मा का अनंत वैभव, यही आत्मा की अनंत शक्ति, यही आत्मा का अनंत अनुमोदन, यही आत्मा का बोध, यही आत्मा का ज्वलंत पुरुषार्थ है। भैया यही एकमात्र आत्मा है, यही एकमात्र धर्म में सत्ता है। और इसके अलावा भैया जो कुछ भी है ना ये सब मिथ्यात है। इसके अलावा जो कुछ भी है ना वह सब मोह है। इसके अलावा जो कुछ भी है ना वह सब प्रपंच है। एकमात्र जिनेन्द्र भगवान ने जो वचन कहे हैं, गुरुदेव के वचन, बस वो ही जयवंत है। और वो कह रहा है विजंती मोक्षम क्षण में एत्तम। वो कह रहे हैं एक क्षण में मुक्ति, एक क्षण में सिद्धि, एक क्षण में आनंद, एक क्षण में अतीन्द्रिय सुख सत्ता में विलास, एक क्षण में ध्रुवता का प्रकाश, एक क्षण में केवल ज्ञान में ज्योति। गुरुदेव की वाणी है ये। तारण तरन जिनेश्वर ने जिन दियो, यदि तुम अनुभव से लो तो तुम पाए। अनुभव से ले लो, अनुभव से पी जाओ, ऐसे पी जाओ इस वाणी को, ऐसे पी जाओ गुरु के वचनों को, ऐसे ग्रहण कर जाओ इस अमृत को कि गुरुदेव हमने तो पी लिया, अब परिणमन में कुछ भी चले हमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा।
मन वचन रोएँगे, रोने दो। कर्तृत्व भोक्तृत्व की आंधी आएँगी, आने दो। पर्याय परिणमन के विषय ऐसे होंगे जो तुम्हारे मन को अच्छे नहीं लगेंगे, जो तुम्हारे संस्कारों को अच्छे नहीं लगेंगे। आने दो सब कुछ। जो हो रहा है वो होने दो, सब स्वतंत्र है। लेकिन चेतन आत्मा, तुम इस स्वतंत्र परिणमन में खोना नहीं, तुम इस अज्ञानता में खोना नहीं, तुम जागे जागे रहना, तुम जागृत रहना कि मैं चैतन्य में गुण का स्वामी हूँ। तुम आनंद में प्रसन्न रहना कि मैं चिदानंद में सत्ता हूँ। तुम ध्रुव में रोमांचित रहना कि मेरा स्वभाव तो शुद्ध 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 शुद्ध, अरे आनंद आनंद आनंद, ओहो ओहो ओहो, चिदानंद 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 और चिदानंद। तुम ऐसे प्रसन्न रहना, तुम ऐसे स्वयं में रोमांचित रहना, तुम ऐसा स्वयं में भरे पूरे रहना, तुम ऐसा स्वयं में प्रफुल्लित और आनंदित रहना भव्यात्मा। ये तुम ऐसे स्वयं में प्रफुल्लित रहोगे, ऐसे स्वयं में प्रसन्न रहोगे, ऐसे स्वयं में आनंदित रहोगे, तो फिर तीन काल में तुम्हें ये कर्म आएँगे जरूर। ये नहीं कहता कि कर्म नहीं आएँगे, ये कर्म आएँगे जरूर, लेकिन सही कह रहा हूँ, जिनेंद्र भगवान के वचन प्रमाण है, कर्म आएँगे जरूर, लेकिन मिट जाएँगे। तुम्हारी चैतन्य घन सत्ता से टकराते ही चकना चूर हो जाएँगे, और एक बार चूर चूर हुए तो फिर वापस पलट के कभी आने वाले नहीं है, दोबारा लौट के तुम्हारे पास नहीं आएँगे। ये एक दो भव की बात भर है चेतन, ये एक दो भव में पूर्व मिथ्यात्व वाले संस्कार बहुत प्रबल हैं, बहुत प्रगाढ़ हैं, इसलिए तुम्हें अपनी चेतनता की महिमा बाहर तक शायद ना दिख रही हो। वैसे दिख तो रही है सबको, अनुभव से दिख रही है, अपने आत्मा में उछलती हुई दिख रही है, अपना बदलता हुआ दर्शन ज्ञान दिखा है, अपनी बदलती हुई श्रद्धा दिखी है, सबको सब कुछ दिख रहा है। उसके बाद भी मन से दबा हुआ जिस स्वीकार नहीं कर रहा ना, तो भव्य आत्मा ये भव्य बस, ये थोड़ा समय बस, ये थोड़ा समय बस निकलने दो तुम इस समय को, फिर तुम्हें भगवान आत्मा का अतिशय दिखेगा, फिर तुम्हें समोषण आदि की विभूतियां दिखेंगी, फिर तुम्हें अनंत केवल ज्ञान का प्रकाश दिखाई देगा कि अहो क्या है ये अतिशय वैभव, क्या है ध्रुव समय शक्ति को एक समय स्वीकार करने का वैभव, क्या है ये धर्म चेतन में शक्ति को एक समय के लिए स्वीकार करने का परिणाम क्या है, ये तुम्हें अनंत चतुष्टय के रूप में व्यक्त दिखाई देगा। अरे एक समय की, एक समय की वर्तती हुई चेतना, एक समय का ध्रुव स्वभाव का सहकार, एक समय के चैतन्य गुण की अनुभूति का प्रमाण ये है कि तुझे निर्वाण, तुझे निर्वाण होगा, होगा और होगा।
भैया क्या करें, मोक्ष मार्ग की साधना करेंगे तो? अरे तू छोड़, तू तो मोक्ष मार्ग के विपरीत चलना, फिर भी तेरा निर्माण होगा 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 और होगा। भैया ये कैसी कैसी गारंटी है ये? भैया ये बात तो समझ में आई कि मोक्ष मार्ग की साधना करेंगे तो निर्माण होगा, लेकिन भैया ये बात तो बिल्कुल ही हजम नहीं होती कि तू तो मोक्ष मार्ग के विपरीत चलना, तू तो आत्मा से बिल्कुल विपरीत चलना, तू तो बिल्कुल संसार में जैसे अज्ञानी जीव रहे वैसा ही रम जाना, कोई सल नहीं, कोई चिंता नहीं। लेकिन तुझे एक बार जो तेरे चेतन लक्षण में जो अपना अनंत उपादान ज्ञायक ज्ञान में अनंत गुण में जो चैतन्य निधि का स्वामी, जिसको तूने स्वयं में स्वीकार करके जिसका तूने एक समय के लिए स्वानुभवन कर लिया है, अब बस एक बार वो प्रस्फुटित हो गया ना, एक बार वो अंकुरित हो गया ना, उसकी एक किरण उत्पन्न हो गई ना, एक बार संपूर्ण स्वभाव की स्वानुभूति रूप एक चिंगारी उपलब्ध हो गई ना, बस। अब तुम उस चिंगारी के ऊपर और और लकड़ियों का ढेर लगाते जाओ, और और लकड़ियों का ढेर लगाते जाओ, उसके ऊपर कितना ही वजन लादते जाओ उस चिंगारी के ऊपर, उस चिंगारी को कितना ही ढाकते जाओ, वो कह रही है तुम और ढाक लो, और ढाक लो, और ढाक लो, और ढाक लो। जिस दिन अर्ध परा पुद्गल परावर्तन शेष रहने में मेरे इस संसार में इतने ही भटका सकते हो ना, जिस दिन अर्ध पुद्गल परावर्तन शेष रहने में दो चार छह दिन रह जाएँगे या एक समय रह जाएगा, उस दिन मैं पलट के अपने ध्रुव में चली जाऊँगी, सिद्ध शिला को उत्पन्न कर लूँगी। उस एक समय में पूरे ढेर को, कर्मों के ढेर को जला दूँगी, चाहे तुम मुझसे विपरीत ही क्यों ना चल रहा है। ऐसी ही आत्मा की शक्ति एक समय में, एक समय में, एक समय में विध्वंस कर देगी वो उस पूरी कर्मों की सत्ता को एक समय में। लेकिन आत्मा तुझे ऐसी आत्मशक्ति की महिमा नहीं है। आत्मा तुझे ऐसे आत्मा के अचिंत वैभव की महिमा नहीं है। हे आत्मा, तुझे ऐसे आत्म आह्लाद में, अपने आत्म आह्लाद में, अपने अतीन्द्रिय आनंद में डूबने का बहुमान नहीं है। हे आत्मा, तभी तो तू अज्ञानी जैसा मूढ़ बन के संसार में रो रहा है कि तुझे अपने ही केवल ज्ञान स्वभाव का बोध नहीं है। भैया ये तो धर्म की चर्चा है, मान जाओ आज ये गाथा, सोलह नंबर की गाथा, गुरुदेव जो धर्म की शक्ति को कह रहे हैं, बस आज मैं इस गाथा को पूर्ण तो मैं शायद छः महीने तक वांचन करूँ तो भी ना कर पाऊँ। हाँ लेकिन अगली गाथा के वांचन में प्रवेश करना है कल। इसलिए पी जाओ आज इस अमृत को, जितनी तेज़ी से पी सकते हो उतनी तेज़ी से पी जाओ। जितनी रुचि से पी सकते हो उतनी रुचि से पी जाओ। जितनी प्रियता से पी सकते हो उतनी प्रियता से पी जाओ कि भैया जय धर्म लीना गुण चैतन्य ते दुख हीना वो ही दुखों से छूटेगा जिन शुद्ध दृष्टि। संप्रोसी तत्वम सोई ज्ञान रूपम, जो ऐसा अनुभव करेगा वो व्रजंती मोक्षम क्षण में के एक क्षण में मोक्ष चला जाएगा। पी जाओ गुरुदेव की वाणी है इसका भावार्थ करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इन शब्दों का अर्थ बताने का कोई भी कोई भी कोई भी महत्व नहीं है। ये गाथा ही अपने आप में परिपूर्ण है। ये आत्मशक्ति अपने आप में परिपूर्ण है। ये चेतन ज्योतिर्मय आत्मा ही अपने आप में स्वयं सामर्थ्यवान है, जो अपने अमृत को स्वयं उपादान से स्वयं ग्रहण कर लेगी। जिसे अपने स्व अनुभव के लिए किसी शब्द अवलंबन की आवश्यकता भी नहीं है। यह आत्मा स्वयं सामर्थ्यशाली है। यह आत्मा स्वयं शक्तिशाली है। यह आत्मा स्वयं प्रभुतावान है, अपने लक्षण से सिद्ध है, अपने लक्षण से शुद्ध है, अपने लक्षण से चैतन्य में स्वभाव वाला है। अपने लक्षण से परिपूर्ण होने के कारण यह आत्मा स्वयं स्व सामर्थ्यवान है, स्व प्रकाशवान है, जो अपनी एक समय की ललकार में इन अनंत कर्मों को विध्वंस कर देगा, विध्वंस। भैया, यदि ऐसी आत्म महिमा जागी हो तुम्हें, यदि ऐसी आत्म प्रभुता जागी हो तुम्हें, यदि तुमने इन जिन वचनों को अपनी हृदय में, अपनी अंतरात्मा में, अपनी ज्ञान ज्योतिर्मय विद्यमान किया हो, विराजमान किया हो तुमने इन जन वचनों को, तो भव्य आत्मा एक संकल्प ले लेना। अरे कितने ही बेग चल जाए कर्मों के, कितने ही तूफान आ जाए पर्यायों के, कितने ही अज्ञान का आवरण आ जाए, लेकिन मैं अपनी चिंगारी को ही प्रमुख रखूंगा बस। जो मेरे अंदर श्रद्धान जागा है, जो मेरे अंदर विश्वास जागा है, जो मेरे अंदर स्व स्वामित्व उत्पन्न हुआ है, मेरे लिए तो वो ध्रुव आत्मा ही, मेरा प्रकाश चेतनमय गुण ही मात श्रेष्ठ है। इसके अलावा सब विध्वंस को प्राप्त होने वाला है। बस ऐसा संकल्प ले लो कि मेरे लिए सर्वत्र मेरा ध्रुव है, मेरे लिए सर्वस्व मेरा ध्रुव प्रकाश है, मेरे लिए सर्वस्व मेरी अतीन्द्रिय ज्ञान ज्ञान विज्ञान में चेतन ज्योति है। मेरा तो सर्वत्र समर्पण मेरे ध्रुव त्रिकाली को है, मेरा तो सर्वत्र समर्पण मेरे चैतन्य परमात्मा स्वरूप पे है, मेरा तो सर्वत्र अर्पण मेरे ज्ञान विज्ञान में स्वरूप पे है। इसलिए ना अब मुझे कोई शल्य है, ना अब मुझे कोई चिंता है, अब तो मुझे मुक्ति श्री दिखाई दे रही है। बस एक मुक्ति को देखो, एक मुक्ति को कहो, एक मुक्ति में रहो, एक सु एक सु एक, बस एक सु एक सु एक ममल मऊ, बस एक सु एक सु एक ममल मऊ, बस मैं एक से एक में अपने स्वभाव में ममल स्वभाव मैं हूँ, बस। दूसरे की कोई चर्चा ना, दूसरे की कोई चर्चा ना, दूसरे की कोई चर्या ना, दूसरे का कोई विकल्प ना, दूसरे के लिए कोई जिज्ञासा। मेरे पास अपने अलावा और कोई स्थान ही खाली नहीं है। भैया रिक्त स्थान ही मत छोड़ो, हर स्थान को चेतना से भर दो, हृदय को चेतना की स्वीकारता से भर दो, आत्मा को अपने अपने चित्त को स्वरूप के स्वाभिमान बहुमान से भर दो, अपनी अंतरात्मा को अपने अनंत तेज, अपनी आत्मा की गर्जना से प्रफुल्लित कर दो, प्रस्फुटित कर दो। अरे अपने आत्मा के ज्ञानानंद स्वभाव की खुशबू से अपने चेतन उपवन को, अपने चिंतवन को महका दो। जहाँ अपना चिंतवन महकेगा, जहाँ अपना आत्मबल उत्पन्न होगा, जहाँ अपनी ज्ञान ज्योति प्रस्फुटित होगी, वहाँ उस पल से, उस क्षण से, उस घड़ी से, वहीं से फिर तुम्हें तीन लोक में कोई कर्म आवृत करने वाले नहीं। भैया ये गुरुदेव का उपदेश है, ये गुरु तारण तरण जिनकी वाणी है, ये तारण तरण जिनको उपदेश है, ये तारण तरण जिनको प्रसाद है। जो पाए तो निहाल, और भैया जो नहीं पा रहे उनसे उनसे गुरुदेव का उनसे गुरुदेव का एक संदेश है कि भैया गुरुदेव जगा रहे हैं, गुरुदेव उठा रहे हैं, गुरुदेव बता रहे हैं, तुम क्यों अभागे बन के बैठे हो, झोली पसारो, अंतरात्मा से हृदय की झोली पसारो और इस जिन भगवान के वचनों को समर्पणता से पी जाओ और कह दो सत्य है, ध्रुव है, प्रमाण है और जयवंत है। बस यही सिद्धि है भैया, यही मुक्ति है भैया और यही आनंद है भैया। हे सदगुरुदेव, हे आचार्य तारण तरंजन स्वामी, आपने जो धर्म का स्वरूप दिया है, आपने जो धर्म की महिमा कही है, आपने जो चैतन्य गुण की अभिव्यक्ति को कहा है, हे आचार्य जिन तारण तरन देव, मैं ऐसे स्वानुभव को, ऐसे ज्ञान में रूप को, ऐसे अपने निर्विकल्प अतीन्द्रिय आनंद में स्वभाव को, जिसकी सामर्थ्य और शक्ति से एक क्षण में निर्माण होता है, मैं इसे आपकी शरणागति में, आपके वचनों अनुसार आपने जैसा अनुभव करके कहा है वैसा ही स्वीकार करता हूँ। मुझे आपके कहे हुए वचनों पे, जिन भगवान की कही हुई वाणी पे सौ परसेंट पूरा का पूरा विश्वास है गुरुदेव। और मुझे ये भी विश्वास है कि जैसा अनुभव आपने कहा है वैसा ही मैं स्वीकार करूँगा तो मुझे भी ऐसे स्वानुभव का जन्म हो जाएगा, मुझे भी ऐसी चैतन्य ज्योति स्वयं में प्रकाशित दिख जाएगी, मुझे भी ऐसा केवल ज्ञानमय तत्व, अपना प्रभुतावान, अपना अतीन्द्रिय स्वभाव स्पष्ट झलक जाएगा। मुझे ये भी विश्वास है, मैं इस विश्वास के साथ आप ही की छत्र छाया में आपके द्वारा दी हुई मालारोहण जी की ये गाथा, आपके द्वारा मालारोहण जी का ये उपदेश मैं अपने ज्ञान गुणों की माला में आपके ही आशीर्वाद से गूंथता हूँ। मैं इस ज्ञान अमृत को, इस सत्य वैभव को अपने अंतर में गूंथता हूँ, आपकी आज्ञा को हृदय से स्वीकार करता हूँ। हे तारण तरण देव, मुझे ज्ञान बल, आत्मबल, चारित्र बल, श्रद्धान की वह शक्ति प्रदान करें, जिससे मैं इस अमृत को ऐसे ही निरंतर पीते हुए अपने निर्वाण के पथ में निरंतर आगे बढ़ता रहूं। ऐसे ही आशीर्वाद और ऐसी ही मेरी भावना को सफल करें गुरुदेव। बोलिए आचार्य जिन तारण तरण स्वामी जी महाराज की जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो।